हेलो एस्पिरेंट्स, एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, SUNYA IAS in collaboration with Wings एक उड़ान आपके लिए एक स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम लेकर के आया है, जिसमें हम 100 most probable topics for the upcoming JKS prelims examination को कवर करेंगे। ये रहने वाला है लेक्चर नंबर 3। सो आज है हमारा 100 डे चैलेंज का तीसरा दिन, और अगर आपने मुझे पिछले दो लेक्चर्स में फॉलो किया है तो आप जानते होंगे कि हम डिफरेंट सब्जेक्ट से जो मोस्ट प्रोबेबल टॉपिक्स है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिनके एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी जो है वो बन रही है, उनको हम डिस्कस करेंगे। So I try to cover as many topics as possible till the time we do not approach to the prelims. So आज का हमारा टॉपिक जो है वो रहने वाला है इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड एक बहुत important topic, arrival of Portuguese in India. आपके, आपने सुना होगा भारत के अंदर विभिन्न यूरोपियन शक्तियों ने जो है वो आकर के इन्वेड किया, ट्रेड किया। इसमें Portuguese were the ones, we had Dutch, Dutch we had the French, we had the Englishmen. So ये सभी लोग भारत में समय समय पर आए और इन्होंने यहां आकर के ट्रेड और अन्य कमर्शियल एक्टिविटीज को जो है वो कैरी फॉ-, कैरी आउट किया। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज, why I am discussing Portuguese for the at the first place, because they were the first ones, Portuguese were the first European power to arrive in India. They were the first European power जो भारत में आए थे 1498 में। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, क्यों आए, कैसे आए, ये सब चीजें जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। So how it all started, will try to understand. So arrival of Portuguese, दोस्तों एंशिएंट टाइम से ही भारत के, अ, अंदर ट्रेड जो है वो यूरोपियन पावर्स का चल रहा था। We have, uh, read a lot about the ancient silk route, जहां पर चीन से सिल्क और भारत से विभिन्न प्रकार के मसाले और अन्य चीजों का व्यापार जो है वो किया जाता था। सब बढ़िया चल रहा था until and up till this important event, the fall of Constantinople. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट जो है वो दुनिया के अंदर देखने को मिला, जिसे कहा जाता है फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। क्या था ये फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, इसके बारे में आपने शायद सुना होगा। दोस्तों ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट ईयर रहा है दुनिया के इतिहास में कि अगर कभी पूछा जाए कि कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं, which of the, which are the most important years which actually change the course of history, जिनकी वजह से दुनिया का इतिहास ही जो है वो बदल गया। So fall of Constantinople 1453 definitely उन इंपॉर्टेंट ईयर्स में सबसे पहले आएगा। सो ऐसा क्या हुआ इसके बारे में हम समझते हैं दोस्तों। Quickly, this is Europe, this is Asia. जमीन के रास्ते यूरोप को एशिया से कनेक्ट करने वाला ये जो रास्ता था मेडिटरेनियन सी और ब्लैक सी के बीच में, ये रास्ता एशिया को यूरोप से जोड़ता था। 1453 में इस रास्ते के ऊपर ऑटोमन एम्पायर का कब्जा हो गया। The Turks of Ottoman Empire, they actually captured this entire region. They, uh, यहां पर they establish what is called as the famous Ottoman Empire. So यहां पर ऑटोमन एम्पायर का, यहां टर्क्स का इस इलाके पर कब्जा हुआ एंड दिस एंटायर रीजन जहां से ट्रेड किया जाता था, यूरोप से एशिया आया जाता था, वहां से अब यूरोप से एशिया जो है वो नहीं पहुंच पा रहे थे। सारे के सारे ट्रेडर्स जो थे वो चाहे जितने भी यूरोपियन पावर जो भारत आती थी ट्रेड के लिए, चाइना जाना चाहती थी, वो इस रास्ते से आते थे। अब वो चीज यहां पर नहीं हो पा रही थी। So the land route to India was shut post fall of Constantinople. जब फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल हुआ तो जमीन के रास्ते भारत और चीन में पहुंचना मुश्किल हो गया। And now the traders of Europe were left with two options, या तो ट्रेड करना छोड़ दें या फिर they have to look for an alternative. एक, एक ऑल्टरनेटिव की तलाश जो है वो ये यूरोपियन पावर्स करने लगे। और इस alter, there is always, there is a saying that necessity is the mother of invention. जब जरूरत होती है तो अपने आप चीजें इजाद हो जाती हैं। ऐसा ही कुछ हमको देखने को मिला इस पॉइंट पर। फॉर एग्जांपल एक रफ वर्ल्ड मैप अगर मैं आपके लिए बनाऊं, this is your, uh, North America, then you have your South America, इसके आगे, uh, we have the African continent, right. यहां कहीं पर हमारा यूरोप है, यहां पर एशिया है। सो इस तरीके से यहां कहीं हमारा ऑस्ट्रेलिया है, यहां पर we have Antarctica. So this is a rough map of the world, the North America, the South America, Africa, Europe, Asia, Australia, Antarctica, right. Why I'm doing this to make you understand what exactly happened. यहां पर एक्चुअल में हुआ क्या, फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल का क्या इंपैक्ट आया, इसके बारे में हम लोग बात जो है वो करना चाहते थे। सो सर हुआ क्या, अब यहां से यहां तक पहुंचने का जो रास्ता था, due to the fall of Constantinople that road was और that path was blocked. Now the Portuguese and other European powers, they started looking for an alternative. अब जब जमीन से नहीं जा सकते तो what was the most relevant और the what was the next most viable alternative? वो अल्टरनेटिव था सी रूट के माध्यम से। सो, अब सी रूट के माध्यम से यहां तक पहुंचा जा सकता था। एंड इसी के साथ में सबसे पहले पोर्तुगीज जो है they started the advent through sea. उसके बारे में अभी बताऊंगा कि ऐसा क्या हुआ कि सबसे पहले पोर्तुगीज की जो है वो समुद्र के रास्ते दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में जाना शुरू हुए। सो इस कहानी की शुरुआत होती है 1492।
चौदह वो साल पोर्तुगीज का एक मैरिनर जिसका नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस, बहुत फ़ेमस नाम है। क्रिस्टोफर कोलंबस यहाँ से निकलता है भारत की तलाश में। Because they didn't have the exact map पहली बार कोई समुद्र के रास्ते जा रहा था और अपनी मैरीन इंफॉर्मेशन के बेस पर पोर्तुगाली लोगों को यह ज़रूर पता था कि क्योंकि दुनिया गोल है, अगर वो यहाँ से निकलकर कहीं ना भी पहुँचे, वापस इस जगह ज़रूर आ जाएँगे। So they started a voyage के चलिए एक हिट एंड ट्रायल करते हैं भारत तक पहुँचने का। कोलंबस भारत खोजता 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 नॉर्थ अमेरिका के एक हिस्से में जाकर के रुकता है। एंड बिकॉज़ उसको पता नहीं था कि भारत कहाँ है सी रूट के माध्यम से it was just hit and trial की एक जगह पहुँचे, अगर ज़मीन दिखी लेट्स आस्क कि क्या ये इंडिया है इज़ इट भारत? सो यहाँ पहुँचते हैं and he asked the question ये कहानी है क्रिस्टोफर कोलंबस की। कोलंबस ने इस जगह जाकर के पूछा कि साहब क्या ये भारत है? Is this India he was told no this is not India India is on the eastern side के इंडिया के लिए आपको ईस्ट में जाना पड़ेगा। इट मींस वो इंडिया से किस डायरेक्शन में खड़ा था? अगर यहाँ खड़े रहकर इंडिया ईस्ट में था तो वो इंडिया के वेस्टर्न साइड पे था and that place today is called as your West Indies so Columbus ने नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट को डिस्कवर किया and the country where he went today is called as West Indies year was 1492 अब कोलंबस का voyage to find India couldn't be successful then 1497 आता है और इसी पोर्तुगीज से एक आदमी और एक सिमिलर वॉयज के लिए आगे बढ़ता है। उस व्यक्ति का नाम था Vasco da Gama. Same idea line कि let's go somewhere hit and trial करके भारत तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। ही ही न्यू वन थिंग उसे एक चीज़ पता थी कि यूरोप से निकलकर अगर मैं इस तरफ़ जाऊँगा तो मैं वापस वेस्ट इंडीज के आसपास पहुंचूँगा, सो मुझे इस तरफ़ तो नहीं जाना है। So he started his voyage घूमते घूमते वो यहाँ कहीं पर पहुँचा। The place today is Cape of Good Hope in South Africa दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणी छोर, जिसे केप ऑफ़ गुड होप कहा जाता है, वहाँ आकर के वास्को डिगामा पहुँचते हैं। और यहाँ पर आके अगेन सवाल पूछते हैं कि क्या ये भारत है? तो उन्हें बताया गया कि नहीं साहब दिस इज़ नॉट इंडिया ये भारत नहीं है। लेकिन यहाँ पर उनके साथ एक अच्छी चीज़ क्या होती है, यहाँ उनको एक इंडियन मर्चेंट मिलते हैं, एक भारतीय व्यापारी उनको यहाँ मिल जाते हैं। Indians being kind with their basic nature आज भी ऐसा होता है कहीं किसी मोहल्ले में आके रास्ता पूछ देना तो शायद आपके अच्छा उनके घर जाना चलिए मैं छोड़ आता हूँ। So almost on similar lines यहाँ पर उनको केप ऑफ़ गुड होप पे एक इंडियन मर्चेंट जिसका नाम था अब्दुल माजिद, वो मिले। अब्दुल माजिद ने कहा कि चलिए मैं तुम्हें भारत लेकर के चलता हूँ और वो पहुँचे।
to the coast of Calicut, जिसको आज कोझिकोड के नाम से जाना जाता है। ईयर वाज 1498। इस वजह से जब दुनिया के नक्शे पे एक बात कही जाती है कि भारत की समुद्री रास्ते से खोज कब हुई, it was 1498 when Vasco da Gama discovered the sea route to India. I hope हमें यहां तक की कहानी समझ आ गई है। अब जब वास्को डी गामा, अब सिंपल सी बात यह है कि सर वास्को डी गामा भारत की खोज इसलिए नहीं करने निकले थे कि उनको यहां पर आकर के भारत घूमना था, उनको कोई, ए, टूरिज्म, अ, जो आइडिया नहीं था कि यहां पर आके मैं ये करूंगा। दिस सिंपल रीजन और simple idea of looking forward और discovering the sea route to India was to carry out trade. अब जब पोर्तुगीज यहां पहुंचते हैं तो भारत के अंदर समुद्री रास्ते से आने वाली पहली शक्ति जो है वो पोर्तुगाली बन जाते हैं। आई होप यहां तक की पिक्चर, यहां तक की स्टोरी हमें क्लियर है। So I hope you get the reason कि why Portuguese were became the first ones to arrive to India. यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है जिसको याद रखने की जरूरत है साहब, जो मैंने आपसे पहले कहा था कि वाई पोर्तुगीज ही क्यों, अगर समुद्र के रास्ते आना था तो यही क्यों आए, उसके पीछे भी एक स्टोरी है जिसको हम समझेंगे। एक्चुअल में इसका श्रेय जाता है प्रिंस हेनरी द नेविगेटर को। तो आप बोलेंगे साहब ये कौन है? प्रिंस हेनरी द नेविगेटर ये वो व्यक्ति हैं जो पोर्तुगीज के प्रिंस थे and he was known for his patronage to marine voyage. Portugal के ये राजकुमार थे जो इस बात के लिए मशहूर थे कि ये अगर कोई समुद्र में जर्नी करने के लिए जाना चाहता है तो इसको समर्थन करते थे। He used to patronage that journey कि हाँ आप कर सकते हैं, यू कैन डू इट, उसको फाइनेंशियल सपोर्ट देना। सो एक्चुअल में प्रिंस जो है उनकी वजह से, क्योंकि प्रिंस लोगों को मोटिवेट करते थे या फैसिलिटेट करते थे जब वो समुद्र के जर्नीज में या इस मैरीन वॉयज पे किसी पे जाते थे, इस वजह से Portuguese had that support from their ruler जहां पर वो मैरीन वॉयेजेस को टेक अप कर सकते थे एंड इस वजह से Portuguese became the first people to arrive to India. I hope we are clear till here. Now this was the coast of Calicut in Kerala, जिसे आज कोझिकोड के नाम से जाना जाता है। यहां पर पहुंचते हैं कौन? वास्को डी गामा। ये थे Vasco da Gama. He discovered sea route to India. 1497 में ही स्टार्टेड हिज जर्नी एंड 1498 में ये भारत के अंदर पहुंच चुके थे। जब ये भारत के अंदर पहुंचे, इनका कैलिकट में जोरदार स्वागत किया गया। He was welcomed and he was given a very favourable sort of situation by Zamorin. अब ये ज़ैमोरिन कौन थे साहब? He was the then ruler of Calicut.
उस समय 1498 में जब वास्को डिगामा भारत पहुँचते हैं, सो उनको एक बहुत ही फेवरेबल वेलकम मिलता है जैमोरिन के द्वारा। ये इस तस्वीर में जो आप देख रहे हैं ये जैमोरिन है, ये इनके सामने वास्को डिगामा खड़े हैं। सो वास्को डिगामा यहाँ पहुँचते हैं, उन्हें एक अच्छा खासा फेवरेबल वेलकम मिलता है और वो भारत में व्यापार करने की स्थिति की शुरुआत जो है वो कर देते हैं। I hope we are clear till here. So Vasco da Gama का सबसे मेजर रोल जो है वो, अ, उसके बारे में हमने बात करी। जब वो यहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा कि कैलिकट की इस कोस्ट पर अरब्स की मोनोपोली थी ट्रेड में, क्योंकि अगर आप ज्योग्राफिकली देखें तो on the other side of Arabian Sea you, uh, you can easily connect with the Arab traders. So यहाँ पर अरब ट्रेडर्स जो है उनकी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस थी और उन्हें ये चीज अच्छी नहीं लगी कि साहब हम यहाँ ट्रेड कर रहे थे, ये पुर्तगाली लोग यहाँ क्यों आ रहे हैं। So what Vasco da Gama did was, Vasco da Gama tried कि इस ट्रेड को मैं मोनोपोलाइज कर लेता हूँ। This was the overall contribution with respect to Vasco da Gama and arrival of British, uh, sorry, arrival of Portuguese power in India. So I hope we are clear with the role of Vasco da Gama, who was Zamorin. यहाँ तक क्लियर है। अब वास्को डिगामा जब यहाँ से होकर के जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर एक और पोर्तुगाली एक्सप्लोरर आते हैं जिन्हें बेसिकली ट्रेडिंग की शुरुआत के लिए he was responsible for starting trade और he was responsible for setting up the Portuguese trade in India. Year was 1500. The name of the person was Pedro Alvares Cabral. नाम थोड़े से, अ, ट्रिकी है बट याद करने पड़ेंगे। So it was Pedro Alvares Cabral. ये कैलिकट आते हैं और इन्होंने आकर के एस्टेब-, ही established first Dutch factory, sorry not Dutch but Portuguese factory. इन्होंने पहली पोर्तुगीज फैक्ट्री की शुरुआत जो है वो यहाँ पर आकर के कर दी। सो फर्स्ट पोर्तुगाली फैक्ट्री, नॉट डच सॉरी, जो पहली फैक्ट्री बनाई गई थी वो it was made by Pedro Alvares Cabral. I hope ये नाम भी हमको याद रहेगा। He stayed here for some time, he carried out trade. And अब याद रखिएगा sir, Vasco da Gama was on the marine voyage, उन्होंने रास्ता खोजा, फिर एक एक्सप्लोरर आए, उन्होंने शुरुआत करी किसकी, यहाँ पर फैक्ट्री उन्होंने लगाई। और अब क्योंकि फैक्ट्री लग गई थी, there has to be somebody to take care of those establishments, तो पोर्तुगल से यहाँ पर अपॉइंटमेंट्स होना शुरू हुई ऑफ द पीपल जिन्हें हम किस नाम से जानते हैं साहब। There were back to back, there were people who came here as Portuguese governors. Year is, आप, आपको याद, अ, थोड़ा क्रोनोलॉजी से याद रखना है, 1498 वास्को डिगामा, 1500 में हमारे पास आते हैं Pedro, uh, Pedro Alvares Cabral, then 1405 से लेकर सॉरी 1505 से लेकर 1509 तक यहाँ पर रहते हैं Portuguese governor Francis de Almeida. इनको यहाँ पर कहा गया है कि आप भारत जाइए and you consolidate the Portuguese trade, कि पोर्तुगीज का जो ट्रेड है उसको कंसोलिडेट करो। ये काम दिया गया किसको? फ्रांसिस डी अल्मेडा को। और साथ ही साथ इनको एक और इंपॉर्टेंट काम दिया गया कि साहब आप मुस्लिम ट्रेड जो है उसको यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट कीजिए। These were the two important things जो फ्रांसिस डी अल्मेडा के सुपुर्द सौंपी गई, which were given to Francis de Almeida. अब इसके साथ साथ फ्रांसिस डी अल्मेडा का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा with respect to something called as blue water policy. याद रखिएगा, फ्रांसिस डी अल्मेडा लेकर के आए थे blue water policy. Now what is this blue water policy? Let us understand sir. इस ब्लू वाटर पॉलिसी को एक और नाम से जाना जाता है, it is called as cartel system. Francis de Almeida came up with the blue water policy और द कार्टेज सिस्टम। ये क्या था इसके बारे में समझते हैं साहब। ये एक ऐसा सिस्टम था जहाँ पर सिक्सटीन सेंचुरी में अगर किसी को, इन सिक्सटीन सेंचुरी अगर किसी को इंडियन ओशियन रीजन को क्रॉस करना था तो उसको एक नेवल लाइसेंस चाहिए होगा फ्रॉम पोर्तुगीज के साहब अगर तुम्हें हिंद महासागर को क्रॉस करना है सो आपको एक नेवल लाइसेंस की जरूरत होगी। एक, अ, ये लाइसेंस जो है वो आपको कौन प्रोवाइड करेगा? This would be issued by Portuguese empire. So ये ब्लू वाटर पॉलिसी कौन लेकर के आया था, ये कार्टेज सिस्टम कौन लेकर के आया था? It was brought down by Francis de Almeida. I hope we are clear till here. So ये this were some of the important contributions with respect to this person Francis de Almeida. Followed by Francis de Almeida, यहां पर एक व्यक्ति और आए जिनका नाम था अल्फोंसो डी एल्बुकर्की। सी प्रोनाउंसिएशन कुछ और हो सकता है, you have to remember it that way. Alfonso de Albuquerque, इनका ड्यूरेशन क्या रहा? अगेन स्टार्टिंग से 1498 Vasco da Gama, then the other guy 1500, then 1505 we saw the third one, uh, the Almeida, and now we had in 1509 this was Alfonso de Albuquerque. अब इनका भी कुछ कंट्रीब्यूशन होगा। इन्होंने सबसे one of the most important contributions which he made was, इन्होंने इंपॉर्टेंट पोर्तुगाली बेस बनाए भारत के अंदर और इंडियन ओशियन रीजन में कि अगर आपको इस रीजन में आना है तो पोर्तुगीज के बेसेस यहाँ पर स्ट्रांग होने चाहिए। ये अल्बुकर्की ने, अ, जो है वो किया। Then he did another important thing, इन्होंने ही एनेक्स्ड गोवा, गोवा को इन्होंने टेक ओवर किया था और एनेक्स किया था in the year 1510 from the rulers of Bijapur और from the sultan of Bijapur. याद रखिएगा सर, सुल्तान ऑफ बीजापुर से इन्होंने गोवा को एनेक्स कर लिया in the year 1510। And since the time of Alexander, Alexander के इन्वेजन से लेकर अब अलेक्जेंडर इन्वेजन सब टुक प्लेस समवेयर अराउंड 326 बीसी, उस समय से लेकर अभी तक पहली बार किसी पोर्तुगाली पावर ने यहां पर आकर के ना, in, in general basically not just पोर्तुगाली power but the entire out of entire European power since the advent of Alexander in India, उसके बाद से लेकर पहली बार किसी यूरोपियन पावर ने यहां पर भारत के अंदर किसी इंडियन टेरिटरी पर कब्जा किया था। So this again becomes an important piece of information. जब गोवा को एनेक्स किया गया तो कब हुआ? 1510 में। कहां से किया गया? From Sultan of Bijapur. And who was the governor? Alfonso de Albuquerque. He was the पुर्तगाली गवर्नर जब ये चीजें यहां पर हुई थी। एंड इनका एक और इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, he played some role with respect to abolition of some social evil practices जो भारत के अंदर प्रेवेलेंट थी, उनको खत्म करने में भी यहां पर, अ, इन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले किया था। I hope we are clear till here. Then Alfonso de Albuquerque के बाद आते हैं नीनो दा कुन्हा, he was another governor. इनको कोचीन से भारत जो है वो लाया गया एंड इन्होंने आकर के इनका रोल जो है वो क्या रहा, इन्होंने बहादुर शाह के साथ में कॉन्फ्रंट किया, बहादुर शाह को जो है वो कन्फ्रंट किया and he settled many Portuguese nationals around Hooghly. Bengal के अंदर इन्होंने ही actually he increase the influence of Portugali powers in Bengal. Bengal के अंदर पुर्तगाली शक्तियों की, अ, का जो एक्सपेंशन है उसके लिए नीनो डा कुन्हा जो है वो रिस्पॉन्सिबल थे। I hope we are clear till here. अब यहां पर ये पूरा का पूरा एक ब्रीफ ओवरव्यू था with respect to the, uh, Portuguese power. एक quickly will have a look at what became the reasons for their decline, के डिक्लाइन का रीजन क्या था उसके बारे में बात करेंगे। एंड वील आल्सो सी कि इनका आने से क्या हुआ, what became the significance of Portuguese in India. So इनको यहां पर जो उनकी लोकल एडवांटेजेस थी या लोकल पावर थी वो ग्रेजुअली डिक्लाइन होती गई, क्योंकि followed by them we saw another powers coming, coming here. Plus not just the foreign powers, within India the local powers was rising, and one of the major reason which led to the decline of Portuguese in this region was rise of Marathas. So Marathas का राइज जो है वो पोर्तुगीज के लिए काफी ज्यादा घातक साबित हुआ। मराठास ने 1739 में सेलेस्ट और बसीन के एरियाज जो है वो इनसे कैप्चर कर लिए थे। They were constantly trying to convert people to Christianity. So एक एक हॉस्टिलिटी या एक एजिटेशन जो है वो with respect to other communities इनको लेकर के लेकर के था। This were some of the reasons why they became, uh, why their rule declined. But quickly हम एक चीज और समझेंगे, even though this is more from mains perspective, but significance क्या था, significance of Portuguese Sir सबसे पहला सिग्निफिकेंस तो definitely we can not deny is naval supremacy. जो नेवल एमरजेंस है दुनिया में वो शायद कहीं ना कहीं पोर्तुगीज, अ, के आने से शुरू होती है। देन इंडियन ट्रेड के ऊपर they were the first ones to, uh, exercise trade dominance with respect to Indian Ocean region. The next thing that saw was यहां पर मिलिट्री इनोवेशंस काफी ज्यादा इनके आने से हुआ, तो India saw various military inventions and innovations with respect to the arrival of Portuguese. Then यहां पर पहली बार हमको एक टाइप की रिलीजियस पॉलिसी जो है वो देखने को मिल रही थी कि साहब धर्म परिवर्तन कराइए, क्रिश्चियनिटी में लोगों को, अ, कन्वर्ट कराइए। So these were the some important, uh, overall discussions with respect to the Portugali powers. I hope we are clear कि क्यों आए, किस ऑर्डर में आए, आकर के किसने क्या किया, क्या बना रीजन उनके डिक्लाइन का, और what was the overall significance of the Portuguese power in India. I hope not just prelims, अगर मेंस में भी कभी क्वेश्चन आता है, all these points put together in the form of an answer can definitely help us get really good marks in the answer. Now we'll quickly look at the follow, uh, few questions. With reference to Indian history, consider the following statements. Portuguese established their first factory in India granted to them by Zamorin of Calicut. Exactly, if you remember sir, जब वास्को डी गामा आए तो ज़ैमोरिन कैलिकट, ज़ैमोरिन जो कि रूलर थे कैलिकट के, उन्होंने एक बहुत ही शानदार स्वागत किया और उन्होंने कहा कि ठीक है, आप यहाँ बिजनेस करना चाहते हैं, आप बिजनेस कर सकते हैं। So first statement was correct. Amongst the European powers, the Portuguese were the first ones to arrive in India. Yes sir, I have told you उसका रीजन भी क्यों ऐसा हुआ था। So definitely C is the correct answer. इस टाइप का क्वेश्चन हमें आ सकता है। Next question, let us look at, have a look at it. Which of the following statements regarding Portuguese presence in India is correct? The Portuguese were the first colonial power to establish permanent settlement. Again, वो आए, उन्होंने एरियाज को एनेक्स करना शुरू किया, they became the first European power. ये स्टेटमेंट करेक्ट है। The city of Goa was captured by the Portuguese from the Bijapur Sultan in 1510. Yes sir, we talked about it. ये इसके बारे में हमने बात करी, this was the correct statement. Then the Portuguese monopoly over Indian Ocean was effectively ended by English East India Company in 17th century. This is something which we need to remember कि साहब East India Company not just Portuguese, uh, overall supremacy but with respect to all other European powers. इसके बाद हम देखेंगे कि जब uh, Britishers आएंगे so this will lead to, uh, rivalry between these European powers. So हम इतिहास में हम पढ़ते हैं एंग्लो, uh, डच वॉर के बारे में, एंग्लो फ्रेंच वॉर के बारे में, anti Portuguese activities. So Britishers के आने से या बेसिकली ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से इनका ओवरऑल जो सुप्रीमेसी है वो डिक्लाइन हुई थी। So all the statements 1, 2 and 3 were correct. So the reasons of decline में definitely we can mention this also कि ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से भी इनकी ओवरऑल सुप्रीमेसी जो है वो कहीं ना कहीं कम होती हुई नजर आई थी। So let us move to the next question. This question says Alfonso de Albuquerque He was responsible for the or he championed the blue water policy. No sir, blue water policy Alfonso de Albuquerque ने नहीं बल्कि अल्फांसो डी अल्मेडा लेकर के आए थे। बताया मैंने आपको, Alfonso de Almeida was the first governor to be appointed. Year was 1505 to 1509. So first statement is incorrect. Clear sir? Then second statement says Vasco da Gama established the first Portuguese factory. Are we sure about it? Do you remember what I told you? No sir, it was not the Vasco da Gama, but this person Pedro Alvares Cabral. Pedro Alvares Cabral was the person जिन्होंने आकर के यहां पर पहली फैक्ट्री जो है वो एस्टेब्लिश की थी। So second statement is again incorrect. The third statement says Francis de Almeida was the first Portuguese governor. Yes sir, ये बात सही है। He was the first one जिनकी अपॉइंटमेंट की गई थी। वास्को डी गामा ने रास्ता खोजा, ज़ोमरिन के साथ, ज़ेमोरिन के साथ रिलेशन बनाया। Then there came the other person, उन्होंने फैक्ट्री सेटअप की। Then we saw Francis de Almeida का अपॉइंटमेंट एज द गवर्नर। और यहां पर only third statement, that is only one option is correct. ये ए जो है वो इसका पूरा का पूरा आंसर रहने वाला है। So I have just tried to encompass the overview with respect to the entire Portuguese arrival, stay and reasons for their decline in India. इस तरीके से I will try to pick up the important topics from the exam perspective और वो मैं लेकर के आपके साथ में जुड़ता रहूंगा दोस्तों। Time and again I am telling you the type of questions which I am discussing, the topics, ये सब topics are part of prelims crash course. So this is just uh, reflection of how the things are taught. So entire syllabus is covered in our prelims crash course. Then we are offering you the CSAT ka video course. Entire thing which is taught will be given to you as revision notes. The questions which I am discussing with you are part of the 3000 plus MCQ course which we are offering you along with this entire course, and of course the test series which becomes the inevitable part for the prelims preparation. You will get uh, this along with the combo. The enti-, entire combo is priced at 9,999. This is something, uh, you have to remember, and this much price would make you very much capable of qualifying the prelims for JKAS examination. And for any sort of query, you can contact us on this number, or else you can visit our center, uh, Sunya IAS in collaboration with Wings Ek Udan, 48 C by C Green Belt Park, Gandhinagar. So that's all from my side in this lecture. हम दोबारा मिलेंगे with another video and another important topic with respect to the prelim syllabus. Thank you very much. All the best. Keep working hard. Bye bye. Take care. Jai Hind.